नमस्कार अब देख रहे हैं Zee News, मैं हूँ आपके साथ मिमानसा मलिक कठ हुआ मामले में Zee News की निश्पक्ष रिपोर्टिंग को पूरे देश ने देखा और साराहा है अब इस केस में Fact Finding Committee अपनी रिपोर्ट PMO में राजमंत्री जितेंज सिंग को सौप चुकी है टीम में शामिल सदस्यों की व्यक्तिकत राय और उनकी समझ पर ये रिपोर्ट तयार की गई है इसमें पूर्जिला जजज, सुप्रीम कोट की वकील, सामाजिक कारकरता और वरिष्ट पत्रकार भी शामिल है कट हुआ मामले पर गहराई की परताल करकर एक एक कर सच सामने लाया गया और जीन्यूस के लगातार खुलासे से क्राइम ब्रांच की रिपोर्ट पर गंभीर सवाल खड़े हुए है यहां तक की इस मामले में एहम गवाहों ने जीन्यूस पर बताया कि उनके साथ मार पीट कर जबरन बयान बनलवाए गए जीन्यूस की तहकिकात का सिर्फ मकसद है कि सच सामने आए और आठ साल की बच्ची को किसी भी हाल में इनसाफ जरूर मिलना चाहिए और इस दुनिया में जो भी सबसे कड़ी सजा है वो उसके हत्यारों को मिलने चाहिए जीन्यूस के इस बड़े खुलासे वाली रिपोर्ट को पूरे देश में देखा गया और हर शहर से देश की जिनता ने यही कहा कि सत्य को छिपाया नहीं जा सकता कठवा की आठ साल की जिस बच्ची के साथ गैंगरेथ हुआ और हत्या हुई उसे इंसाफ तभी मिलेगा जब इस मामले का पूरा सच बहार आएगा अब तक इस मामले में आपको सिर्फ आधा सच यानि अर्ध सत्य ही बताये गया है आपके सामने दो तस्वीरें ये दोनों ही तस्वीरें विशाल जंगोत्रा की हैं वही विशाल जंगोत्रा जो जम्मू कश्मीर क्राइम ब्रांच के मताबिक 15 जनवरी को शाम 4 बजे तक पीडित लड़की की लाश ठिकाने लगा रहा था हमारी इस खबर के बाद पूरे देश में हड़कंप है और कश्मीर क्राइम ब्रांच की जाँच पर लगातार सवाल उठ रहे हैं एक खास विचारधारा के लोगों ने इसे लेकर दुश्प्रचार किया और पूरी दुनिया में भारत की बदनामी शुरू हो गई कट्वा में आठ साल की बच्ची को इनसाफ दिलाने की मुहीम में Zee News ने कोई कसर नहीं छोड़ी Zee News ने कट्वा का सच लगातार दिखाया और क्राइम ब्रांच की चार्डशीट पर सवाल उठाये थे क्योंकि चार्डशीट में बहुत से तथ्य ऐसे लिखे हुए थे जिन पर शक पैदा होता था दो मई को कट्वा मामले के तीन एहम गवाहों ने खुलासा किया था कि कश्मीर क्राइम ब्रांच ने उन्हें बुरी तरट टॉर्चर किया और जबरदस्ती ये कबूल करवाने की कोशिश की थी कि बारदात के दौरान यानि बारा जनवरी से पंदरा जनवरी तक विशाल जंगोत्रा कट्वा में मौजूद था मैं तब भी नहीं माना फिर उन्हें एक मेल आफिस आता वहां पे सचिन नीरज और साहिल नाम के तीनों गवाहों ने जीन्यूस को बताया कि क्राइम ब्रांच ने विशाल जंगोत्रा को भसाने की पूरी कोशिश की इसके लिए तीनों से फर्जी सिगनेचर भी करवाए क्राइम ब्रांच के टॉर्चर और करियर बर्बाद करने की धंकी के आगे तीनों ने वही किया जो उन्हें कहा गया हम नहीं मानने की क्या क्या बात हुई थी फिर हमें प्रेड़ में लेके गे क्राइम ब्रांच की चार्डशीट के मुताबिक पंदरा जन्वरी को शाम चार बजे तक विशाल जंगोत्रा जम्मू के कठवा में मौजूद थे लेकिन जीन्यूज ने कठवा से 600 किलो मीटर दूर मुजफर नगर के मीरापुर में दो बैंक के एटियम का वीडियो दिखाया पहला वीडियो पंदरा जन्वरी का है और दूसरा बारा जन्वरी का अब हम आपको तीन ऐसे वीडियो दिखाना चाहते हैं जो क्राइम ब्रांच की चार्शीट में लेखी बातों पर जबरदस्त शक पैदा करते हैं ये वीडियो मुझफरनगर के मीरापुर के कॉर्पोरेशन बैंक के एक एटियम के बाहर का है तारीख है 12 जन्वरी 2018 अगर विशाल जन्वरी और 15 जन्वरी को मीरापुर के एटियम में दिखा तो फिर क्राइम ब्रांच की चार्शीट में ये क्यू लिखा गया कि वो 12 जन्वरी को सुबच 6 बजे कट हुआ पहुच गया था इसका सीधा समतलब ये है कि क्राइम ब्रांच ने अपनी जाच ठीक से नहीं की सीसी टीवी की ये तस्वीरे विशाल के परिवारों को भी दिखाई गई उन्होंने इस वीडियो में विशाल के होने की पुष्टी की जी न्यूस के इंवेस्टिगेटिव रिपोर्टर मुझजफर नगर के मीरापुर में मौजूद उस मकान में पहुचे जहां पर विशाल किराय पर रह रहा था इसे पहले 16 अपरायल कुष्जी ने कठवा से ग्राउंड रिपोर्टिंग की थी हम इस घटना से हम भी उतने ही वेथेते हैं जितना पूरा देश और हमें लगता है कि इस मामले में दूश्यों को दुनिया की सबसे बड़ी सजा मिलनी चाहिए लेकिन ये सजा सत्य और तत्य के आधार पर मिलनी चाहिए एजेंडे के आधार पर बिलकुल नहीं जी न्यूज की तहकीकात का मकसद सिर्फ ये है कि सच सामने आए आठ साल की बच्ची को किसी भी हाल में इंसाफ जरूर मिलना चाहिए और इस दुनिया में जो भी सबसे कड़ी सजा है वो उसके हत्यारों को मिलनी चाहिए लेकिन इस मुद्दे पर भी राजनीती की गई और देश से सच छिपाने की कोशिश की गई मामले को धार्मिक और राजनीती गरंग दिया लेकिन सच कभी छिपता नहीं और देश ने जी न्यूज का साथ दिया पूजा मकर, पवननारा, राहुल सिनहा और राजुकेरनी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया तो कट्वा का सच सामने लेकर आया है जी न्यूज और इस वक्त हम रुक कर लेते हमारी सहोगी पूजा मकर इस वक्त हमारे साथ जुड़ी हुई है पूजा ये बताएं जो फैक्ट फाइंटिंग कमिटी की रिपोर्ट जो पेश की गई है जितेंद्र सिंग को ये सौंप दी गई है इसकी फाइंडिंग क्या हैं ये निकाली है जो कि इस रिपोर्ट में सौंपी गई है जितेंद्र सिंग को और बात आगे कैसे बढ़ेगी जी मिमान साथ सबसे पहले मैं आपको Fact Finding Committee से मिलवा देती हूँ ये वो कमिटी है हम इस वक डॉक्टर जितेन सिंग के घर के बाहर ही मौजूद है और अभी अभी ये रिपोर्ट देकर डॉक्टर जितेन सिंग से मिलने के बाद यहाँ पर मौजूद है सीधे इनी से पूछेंगे कि इस Fact Finding Committee की सबसे बड़ी बाते क्या है हमारे साथ मौनिका अरोडा है एड़ोकेट है सुप्रीम कोर्ट में मौनिका जी ये जो रिपोर्ट आपने तयार की है अगर मैं आपसे ये पूछू कि दस बड़े लूप होल जो आपको वहां मिले वो क्या थे फैक्ट फाइंडिंग टीम के नाते हम लोग जमू कठवा गए वहां रसाना विलेज में गए जो पहला घर है रसाना विलेज में चौदा घर है वहां पहले घर में बिशन सिंग रहता है जो एक्स आर्मी परसन है उसने कहा कि 17 को बच्ची की डेड बॉडी मिली है 16 को ट्रांसफॉर्मर जो बिजली का है उसमें ब्लास्ट हुआ पूरे गाउं में अंधेरा था आधी रात के बाद एक बुलेट बाइक आती है दो लोग आते हैं कंबल लपेट के आते हैं वो अंदर जाते हैं गाउं में और तीन बज़े वापस आते हैं अब वो लोग कौन थें इस पर इंवेस्टिकेटिंग टीम ने प्रोब ही नहीं किया वो डेड़ बॉड़ जी दिन मिली है उससे पहली आधी रात को गाउं के अंदर आउटसाइजर क्या कर रहे थे क्या कंबल में कुछ लपेट कर लाए थे इसको प्रोब नहीं किया गया चारशीट में कहीं नहीं है वो कहती है देवस्थान की बात करती है अब तीसरी टीम है जम्मू में कांड हुआ है जम्मू में घटना घटी है उसके ओफिसर्स लाए जाते हैं काश्मीर से Tainted officers लाए जाते हैं दो F.I.R.s lodged हैं उन officers के उपर एक के विरोध F.I.R. है कि जेल में ही custodial death की और उसकी बहन के साथ rape की F.I.R. है दूसरी के खिलाफ F.I.R. है destruction of evidence की क्या कारण है कि बहार से Tainted officers को लाया जाता है और फिर एक charge sheet prepare की जाती है तीसरा हम गाउ में जब अंदर गए देवस्थान पर गए देवस्थान मंदिर नहीं है वहाँ पर कोई basement नहीं है जैसा कुछ media houses ने बताया था देवस्थान ऐसी जगा है जब अंदर बाहर देख सकते हो तीन खिड़किया तीन दर्वाजे हैं खिड़कियों पर ग्रिल है अंदर किसी को चुपाना इंपॉसिबल है और वहां तेरा 14 15 जन्वरी को तो लोड़ी मकर सक्रांत्य भंडारा था वहां इतने लोगों का आना जाना था आप लड़की को कैसे चुपा सकते हो वहां उसका रेप कैसे कर सकते हो उसके बाद देवस्थान से जो एक्यूस सांजी पटवारी का घर है वो 300 मीटर की दूरी पर है सांजी पटवारी यानि एक्यूस के घर के पीछे ही लाश मिली है कोई भी एक्यूस किसी बच्ची के साथ दुश कर्म करके जिसमें उसके अपना बेटा इन्वाल हो लाश को अपने घर के पीछे क्यू फैंकेगा पोस्मॉटम रिपोर्ट को लेकर इसका C.L. no. 27 है और 19 मार्च को भी रिपोर्ट साइन की गई है जिसका C.L. no. 27 ही है सेम रिपोर्ट है लेकिन उसमें रिमार्क्स एड़ कर दिये गए है उसमें चोटों को बढ़ा दिया गया है क्योंगे टैंपर विद किया गया है पहले रिपोर्ट कहती है कि बच्ची के पेट में कुछ खाना पिना नहीं था दूसरी रिपोर्ट इस पर चुप हो जाती है तो बहुत इंकंसिस्टेंसी हैं और बड़ी बात यह है कि जब आठ साल की छोटी बच्ची के साथ इतनी बरबरता हुई है उसको मारा गया है सारे गाओं वाले केते हैं 12 और 17 जनवरी के बीश में विशाल जंगोत्रा कठुआ गाओं में नहीं आया चार्शिट केती है वह वहीं परता कठुआ में आपकी जो रिपोर्ट मैंने देखी है वही एटियम में जो दिखाया जाता है कि वह एटियम कहा का है मुजफर पूर का है उत्तर प्रदेश का है वहाँ विशाल जाता है हजार उपया निकालने के लिए जाता है उसकी फोटो दिख रही है वो अडेंटिफाई किया उसके घर के लोगों ने तो जो विक्ति वहाँ था उसको क्राइम ब्रांच क्यू कि दोस्त हैं सचिन है साहिल है निरज है तीनों ने कहा है कि में मारा पीटा गया है उन्होंने 164 के ब्यान मैजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड कराए है कि विशाल उस समय कठुवा में नहीं था हमसे जबरस्ती ये एक स्टेट्मेंट ली गई है मुझे लगता है सी बी आ उससे बिल्कुल नहीं मिनती है बिल्कुल जो CCTV फुटेज जी नियूज ने दिखाई और जिसमें बात साबित हो जाती है कि विशाल जंगोत्रा उस वक्ट कठुवा में था ही नहीं और जो क्राइम ब्रांच की ओर से जो चार्शीट दाखिल की गई उसमें देखे कितने ज लूप होल्स हैं और जो फाट फाइंडिंग कमिटी है वो भी इसी बात पर मुहर लगा रही है जो जी नियूस की जो टीम वहाँ पर पहुंची जो रिपोर्टिंग वहां से की और साथी साथ जो CCTV फुटेज हम लगाता है आपको इतने दिनों से दिखा रहे हैं कि एक शक् क्राइम सीन पर भी उसकी मौजूदगी और साथी साथ वो अपने रहाइशी इलाके में भी रह रहा है अब इसको लेकर इतने जादा लूप होल्स हैं और इन्हीं लूप होल्स पर फोकस करती है ये फाट फाइंडिंग कमिटी की रिपोर्ट जिसके बारे में जानकारी दे कार्स